नमस्कार साथियों, आपका Lovely Pal kitchen and creativity channel में स्वागत है। आज मैं बनाऊंगी सूजी के बहुत ही टेस्टी हलवे। बहुत ही आसानी से बन जाते हैं और खाने में भी बहुत अच्छे लगते हैं। ये देखिए, मैंने सूजी के हलवे, सूजी का लड्डू बनाया हुआ है। आप लोग भी ज़रूर इसी तरीके से ट्राई कीजिएगा। सबसे पहले क्या करना है, मैंने चार कप सूजी लिया है, उसको घी के साथ में रोस्ट कर लेना। ये देखिए, मैंने कढ़ाई रख दिया है। गैस को ऑन करेंगे, उसमें कढ़ाई रख देंगे। कढ़ाई रखने के बाद में इसमें पाँच से छः बड़े चम्मच घी को ऐड करेंगे। घी जब गर्म हो जाएगा तब इसमें सूजी को धीरे धीरे डालना स्टार्ट करेंगे और उसको गैस की फ्लेम को धीमा ही रखना है ताकि सूजी जो डालें वो जले ना। ये देखिए, सूजी को ऐड कर दिया है। घी में ही बनाना है तभी अच्छा टेस्ट आएगा। अगर आप तेल में बनाएंगे तो फिर अच्छा टेस्ट नहीं आएगा। ये मैंने सूजी ऐड कर दिया है। धीरे धीरे सूजी को रोस्ट कर लेंगे। ज़्यादा ब्राउन नहीं करना, हल्का ब्राउन ही रखना है ताकि अच्छे से सूजी पक भी जाए और देखने में भी अच्छी लगे, खाने में भी अच्छी लगे। इसी तरीके चलाते रहेंगे, गैस की फ्लेम को लो रखेंगे। अब एक दूसरे पैन में दो कप चीनी लेंगे। ये देखिए, बड़े कप मैंने चीनी लिया है। अब इसमें एक गिलास पानी ऐड करेंगे और इसको पकने के लिए रख देंगे क्योंकि इसका मुझे जलाव बनाना है। गैस को ऑन करके इसको पकने के लिए रख देंगे। आप चाहें तो इसमें इलायची ऐसे ही ऐड कर सकते हैं, चीनी के घोल में पका सकते हैं। ये देखिए, मैंने इसको कूट लिया है इलायची को, हरी इलायची को, और जलाव जो मैंने चीनी और पानी को ऐड करके पकने के लिए रखा उसी में मैंने ऐड कर दिया है इलायची को। आप चाहें तो इलायची के दानों को पीस के भी सूजी के साथ ऐड कर सकते हैं। सूजी मेरी पक चुकी है, रोस्ट हो चुकी है। अब इसको एक बर्तन में निकाल लेंगे। मैंने इसको थाली में निकाल लिया है। इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। उधर जलाव पक रहा है। मैंने क्या किया, उसके पहले आपको ड्राई फ्रूट जो है, मैंने बादाम लिया है, काजू लिया है, किशमिश लिया है, इन सब इन सभी को पतला पतला कट कर लेना। कट करने के बाद में कढ़ाई में घी लेना है, घी में रोस्ट कर लेना है इसको।
जो सभी ड्राई फ्रूट्स हैं उसको रोस्ट कर लेना। उससे क्या होता है कि ये सूजी में ऐड करने पे दांतों में अजीब इसका टेस्ट नहीं आता है, रोस्ट करने पे इसका क्रिस्पी टेस्ट आता है। ये देखिए घी के साथ में इसको रोस्ट कर लेंगे। रोस्ट करने के बाद में जो मैंने सूजी ठंडा होने के लिए छोड़ा था उसी में ऐड कर देंगे। सभी ड्राई फ्रूट्स को ऐड कर दिया है। तब तक अपनी जो चाशनी थी वो भी पक चुकी है। ये देखिए चाशनी को चेक करने के लिए आप उंगली में लेंगे और उसको डिप करके दूसरी उंगली से देखेंगे, अगर इसमें जाले पड़ रहे हैं तो मतलब चाशनी पक चुकी है। अब इसको छन्नी से छान लेंगे ताकि कोई भी इसमें जो छोटे छोटे कुछ भी टुकड़ा गंदगी हो तो वो छन्नी की मदद से उसी में रह जाए। अब इसको सूजी में मिक्स कर लेंगे। मिक्स कर अच्छे से धीरे धीरे मिक्स करेंगे। सूजी क्या होता है, पानी या चाशनी कोई भी चीज़ होती है उसको ज़्यादा एब्जॉर्ब करती है, तो आपको चाशनी उसी क्वांटिटी के हिसाब से बनानी है। ये देखिए चाशनी को धीरे धीरे सूजी में मिक्स कर लेंगे। चाशनी को सूजी देखिए कितना एब्जॉर्ब कर रही है, सोख ले रही है। सूजी में चाशनी और ड्राई फ्रूट्स मिक्स करने के बाद में इसको दस से पंद्रह मिनट के लिए इसको ठंडा होने के लिए छोड़ेंगे। ठंडा होने के बाद में इसको धीरे, ज़्यादा ठंडा भी नहीं होना, नहीं तो यह फिर ड्राई हो जाएगा, प्लेट में ऐसे ही चिपक जाएगा। मिक्स करने के बाद में इसको दस मिनट बाद इसके लड्डू बनाना स्टार्ट करेंगे। ये देखिए प्लेट में इसको अच्छे से फैला देंगे ताकि यह आराम से आसानी से ठंडा हो जाए। इसको धीरे धीरे दस मिनट बाद लड्डू बनाना स्टार्ट करेंगे। ये लड्डू बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही जल्दी बन जाता है। बस इसमें जो मेज़रमेंट है वो एग्जैक्ट होना चाहिए। सूजी चार कप, दो कप चीनी, तभी ये अच्छे बनेंगे। ड्राई फ्रूट्स आप अपनी चॉइस के अनुसार ले सकते हैं, आपको क्या पसंद है क्या नहीं पसंद है। ये देखिए लड्डू का कलर देखिए, लड्डू बनके बिल्कुल रेडी हैं। आप लोग भी इसी तरीके से लड्डू की रेसिपी ट्राई करें। Thank you.